नमस्कार, ये है स्पोर्ट्स की बात। सुबह का वक्त है और खबर देने में मजा भी आ रहा है और गर्व भी महसूस हो रहा है। सबसे पहले बात करते हैं javelin throw की। तो javelin throw के group A के मुकाबलों में लिस्ट में सबसे ऊपर नाम है भारत के neeraj Chopra का। छियासी पॉइंट सिक्स फाइव मीटर का थ्रो करके उन्होंने अपना पहले ही थ्रो में क्वालिफिकेशन मार्क को पार कर लिया। और क्वालिफिकेशन मार्क कितना था? क्वालिफिकेशन मार्क था 83.5 मीटर का। अगर आप उसके पार थ्रो फेंकते हैं तो ऑटोमेटिकली आप फाइनल के लिए क्वालिफाई कर जाते हैं। अब फाइनल होना है शनिवार को शाम साढ़े चार बजे के अराउंड, और तब हमें ये देखना है कि ये जो लिस्ट में नंबर वन हमारा जो स्टार खिलाड़ी है neeraj Chopra, क्या ये भारत के लिए गोल्ड मेडल या कोई मेडल जीतकर अंक तालिका में भारत को ऊपर ला सकता है या नहीं। हालांकि मेरा दिल तो ये कहता है कि ऐसा बिल्कुल किया। कहानी में ट्विस्ट भी है और कहानी में ट्विस्ट ये है कि जर्मनी के स्टार थ्रोअर जो हैं Johannes vetter, उन्होंने चुनौती दे दी है neeraj Chopra को और साफ कर दिया है कि अगर उन्हें गोल्ड मेडल या कोई भी मेडल जीतना है तो उनसे पार पाना होगा। तो Jonathan ने क्या कहा? उन्होंने सिर्फ इतना कहा कि वो अच्छा थ्रो करता है। नीरज के बारे में बात कर रहे हैं, वो अच्छा थ्रो करता है, वो फिट है और अगर शेप में रहता है तो काफी दूरी तक थ्रो कर सकता है। ये उसकी खासियत है। एक तरह से उन्होंने तारीफ की है neeraj Chopra की, लेकिन फिर आगे जो वो कहते हैं वो भारतीय दर्शकों को जरूर जानना चाहिए, खेल प्रेमियों को जरूर जानना चाहिए। वो आगे कहते हैं कि अगर उन्हें फाइनल जीतना है या वहां कोई मेडल जीतना है या गोल्ड मेडल जीतना है तो उन्हें मुझसे मुकाबला करना पड़ेगा। तो इतना गजब का भरोसा है Johannes vetter को अपने ऊपर। और इस लिस्ट में जिसमें neeraj Chopra सबसे आगे हैं, उसी लिस्ट में दूसरे पायदान पे रहे Johannes vetter, जिन्होंने पिचासी दशमलव छह चार मीटर का थ्रो करके दूसरा स्थान प्राप्त किया। लेकिन उनकी खासियत क्या है? उनकी सबसे जबरदस्त खासियत यह है कि उनका जो सीजन बेस्ट है वो बहुत ज्यादा है। उनका जो जर्मन रिकॉर्ड है वो तकरीबन तकरीबन संतानवे मीटर का है और वो चुनौती देते हैं और ये कहते हैं कि मैं इस बार ओलंपिक में नब्बे मीटर के ऊपर थ्रो करने की कोशिश करूंगा। और neeraj Chopra का पर्सनल बेस्ट या सीजन बेस्ट क्या है? उनका सीजन बेस्ट है अठासी पॉइंट सात मीटर, यानी कि चुनौती बहुत कड़ी होती है या कड़ी हो सकती है या मुकाबला बहुत कड़ा हो सकता है। और मुझे ऐसा कहीं ना कहीं लगता है कि अगर इस मेडल तालिका में नीरज को बरकरार रहना है तो Jonathan वेटर क्या, ऐसे तकरीबन हर उस एथलीट से पार पाना होगा और आगे बढ़ना होगा। और ये सब चुनौतियां, ये जो गीदड़ भपकियां, इनसे नहीं डरते हुए सिर्फ अपने खेल पर ध्यान देना होगा। अब थोड़ी सी बात ये पर्सनल बेस्ट पे करते हैं। जैसे क्रिकेट में आ, किसी का कोई पर्सनल बेस्ट होता है, मान लीजिए अगर हम विराट कोहली की बात करें तो विराट कोहली का पर्सनल बेस्ट अगर सपोज सपोज कीजिए कि एक रन है किसी टीम के खिलाफ, अब उस पर्सनल बेस्ट को क्या वो हर मैच में रिपीट करते हैं? यहाँ बहुत बड़ा सा प्रश्न चिन्ह है। तो उनका जो एवरेज है वो काउंट किया जाता है, ना कि उनके पर्सनल बेस्ट के आधार पे फैसला होता है। और जिस दिन मुकाबला है उस दिन उनका परफॉर्मेंस कैसा रहता है। तो पहला थ्रो जो किया neeraj Chopra ने, कंधा एकदम सीधा और सीधा सटीक, और वो जो मार्क था तिरासी पॉइंट पांच जीरो मीटर का, उससे आगे उनका थ्रो गिरा। तो ये खासियत है भारत के स्टार खिलाड़ी की, जिसने इतने खतरनाक खिलाड़ी Jonathan vetter को भी हिला के रख दिया है। हालांकि एक और javelin thrower है shivpal singh, जो ग्रुप बी में मुकाबला करने वाले हैं, उनका मैच अभी शुरू होने वाला है और देखते हैं कि वो फाइनल में जगह बनाते हैं या नहीं। कहीं ऐसा ना हो कि Jonathan vetter को दो दो भारतीयों से मुकाबला करना पड़े। तो ये है स्पोर्ट्स की बात। मैं हूं तुषार उप्रेती। उम्मीद है कि आप ओलंपिक फॉलो कर रहे होंगे, और अगर ओलंपिक फॉलो करने से चूक जाते हैं किसी कारणवश तो कम से कम हमारे अपडेट्स तो फॉलो कर ही रहे होंगे। धन्यवाद।